बहुत सारे patients infertility इस वज़ा से जूंच रहे होते हैं क्योंकि उनको बहुत ज्यादा पित्त का aggregation रहता है post-quartal burning रहती है यानि relation बनाने के बाद बहुत ज्यादा जलन होती है कुछ लोगों को बार बार urine करने के समय पे जलन का अनुभव होता है कभी-कभी ऐसे stomach में बहुत ज्यादा जलन मैसूस होती है मुँ में छाले आते हैं ऐसी समस्याइं भी infertility create करने में reason होती है infertility से ज़ादा ये problems जो है वो recurrent abortions create करवाती है यानि कि conceive करके बार बार गर्बबात या गर्बशे हो जाता है तो आखी ऐसी समस्या को अगर हम कोई घरेलो उपाय ढूनते हैं कि उसे कैसे निजात पाया जा सकता है तो बहुत ही आम तोर पर घर में मिलने वाले एक मामूली सी दवा है वो है raisins यानि कि द्राक्षा अंगूर को सुखा कर बनाई जाती है द्राक्षा आएर्वेद में द्राक्षा को द्राक्षा फलोतमा वो ला गया है तो अगर आप द्राक्षा का सेवन नियमी तोरपर करते हैं तो आप ऐसी समस्याओं से निजात पा सकते हैं अगर हमें इसके quality की बात करें तो ये हमारे digestion को अच्छा करता है स्टमक की अगनी को अच्छा करता है हमारे bowel movements को यानि की पेट को regular साफ करने में मदद करता है lexative की तरह react करता है post-coital burning को resolve करता है urine में burning को resolve करता है mouth ulcers को resolve करता है स्टमक में जलन होती है कुछ patients बोलते हैं अंदर से बताते हैं तो उसमें भी द्राक्षा बहुत जादा मदद करता है आयरवेद में द्राक्षा के लिए बोला गया है कि यह तरिशना दाह जुर श्वास रक्त पित शत शयान वात पित्तम उदावर्तम स्वर भेदम मदात्यम ऐसे इन सभी रोगों में यानि की तरिशना में जैसे प्यास में दाह यानि जलन में जुर में यानि बुखार में श्वास शांस चड़ रही है जुकाम हो रहा है रक्त पित्त की समस्य में जो mental bleeding बहुत heavy होती रहती है महीनों महीनों चलती रहती है, दस दस दिन तक ब्लीड करते रहते हैं, बहुत जादा वीकनेस फील होती है, पेशन बोलता है दिन में चार बार चकर आते हैं, वीकनेस बहुत जादा रहती है, ऐसी सब समस्याओं को रिजॉल्ट करने के लिए द्राक्षा बताई गई है, यानि ये इसके ये खाएंगे तो गर्मी करेगी, पर बिगो के खाने से इसकी गुणवत्ता बढ़ जाती है, इसका एक्टिव पोटेंशल इंक्रीज हो जाता है, इसलिए उसको बिगो कर खाना चाहिए, अदर्वाइस भी ये वीरे में शीथी माना गया है, उश्न नहीं माना गया है, कू इंपॉर्टेंट ब्लड प्यूरिफायर है, जिसकी आज के समय में सबको जरूरत होती है, तो इतने सारे गुण आपको एक रेजिन्स में मिल जाते हैं, आप ऐसा मत सोचे हम ब्लैक रेजिन्स लेंगे, नॉर्मल रेजिन्स लेंगे, आप कोई भी रेजिन्स भी को कर आप इसका 7 कर सकते हैं, पुरुष हो या महिला जिसको भी ऐसी समस्या है, इन फर्टिलिटी की समस्या में खास कर पित्दोशा का बैलेंस रहना बहुत इंपॉर्टन रहता है, तो आप द्राक्षा का 7 नियमिक तौर पर कर सकते हैं, मैं फिर से बताती हूँ, 10 से 12 द्राक् तब उसको ले सकते हैं, धन्यवाद